भगवान शीव अवतारी गुरक्षनात की धर्ती को परणाम करत्वाटी देवरहा बाबा के अशिरवाद से इस जिला खूब आगे बड़तवा आज देवरहा बाबा की धर्ती पर हम चौरी चौरा के महान लोगन का स्वागत करत्वाटी और आप सबैके नमन करन बाटी उत्तर प्रदेश की गवणर स्रीमती आनंदिबैन पतेल जी यसश्वी और लोग्प्रिय मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाच जी यूपी सरकार के मंत्री गान कारकम्य उपस्तित सांसद विधायक और मेरे पहरे भाई और बैनों चवरे चवरा की पवित्र भूमी पर देश के लिए बलिदान होने वाले देश के स्वातंत्र संग्राम को एक नई दिशा देने वाले वीर शहीदों के चर्णों में मैं प्रणाम करता हूँ आधर पुर्वक्सर धांजली देता हूँ इस कारकम में अलग-अलग जीडों में शहीदों और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के परिजन भी उपस्तित है अनेक स्वतंत्रता सेनाईयों के परिवार आज ऑनलाइन भी जुड़े हैं आप सभी का भी मैं अभिनंदन करता हूँ आधर करता हूँ साथियों सो वर्ष पहले चावरी चावरा में जो हुआ वो सिर्फ एक आग जनी की घटना एक ठाने में आग लगा देनी की घटना सिर्फ नहीं थी चावरी चावरा का संदेश बहुत बड़ा था बहुत व्यापक था अनेक बज़वों से पहले जब भी चावरी चावरा की बात हुई उसे एक मामुली आग जनी के संदर्ब में ही देखा गया लेकिन आग जनी की इन परिस्तित्यों में हुई क्या वज़े थी ये भी उतनी ही महत्वपून है आग ठाने में नहीं लगी थी आग जन जन के दिलों में पज़वलित हो चुकी थी चौरी चौरा के इतिहासिक संग्राम को आज देश के इतिहास में जो स्थान दिया जा रहा है उससे जो जुड़ा हुआ प्रयास हो रहा है वो प्रसंसनी है मैं योगी जी उनकी पूरी टीम को इस काम के लिए बधाई देता हूँ आज चौरी चौरा की शताबदी पर एक डाग टिकर भी जारी किया गया है आज से शुरू हो रहे ये कारकम पूरे साल आयोजित किये जाएंगे इस दवरां चौरी चौरा के साथ ही हर गाओं हर क्षेत्र के वीर बलिजानियों को भी याद किया जाएगा इस साल जब देश अपनी आजहाजी के 75 वे वर्ष में प्रवेश कर रहा है उस समय ऐसे समहरों का होना इसे और भी प्रासंगिक बना जेता है साथियों चौरी चौरा देश के सामान्य मानवी का स्वतहस फूर्तस संग्राम था ये दुर्भाग्य है कि चौरी चौरा के शहीदों के जितनी चर्चा होनी थी बहुत अधिक चर्चा नहीं हो पाएगी इस संग्राम के शहीदों को क्रांतिकारियों को इतिहास के पन्नों में बले ही प्रमुक्ता से जगा न दी गई हो लेकिन आधादिक लिए उनका खून देश की माटी में जरू मिला हुआ है जो हमें हमेशा प्रेना देता रहता है अलग-अलग गाओं अलग-अलग आयू अलग-अलग सामाजिक प्रस्ट भुमी लेकिन एक साथ मुलकर वो सब माभारती की वीर संतान थे आजादिक अंदोलन में संभावत है ऐसे कम ही वायके होंगे ऐसे कम ही घटनाएं होगी जिसमें किसी एक घटना पर उन्नेश स्वतंत्रता सेनानियों को फासी के फंदे पे लटका दिया रहा हूँ अंग्रे जी हुकुमत तो सेंकडो स्वतंत्रता सेनानियों को फासी देने पर तुली हुई थी लेकिन बाबा रागवदास और महामना मालवी जी के प्रयासों की बज़र से करीब करीब डेड़ सो लोगों को फासी से बचा लिया गया था इसलिए आज का दिन विशेश रुप से बाबा रागवदास और महामना मदन महन मालवी जी को भी प्रणाम करने का है उनका स्मरन करने का है साथियों मुझे खुशी है कि इस पूरे अभियान से हमारे चात्र चात्राओं युवाओं को प्रतियोगीता के माध्यम से भी जोड़ा जा रहा है हमारी युवा जो अध्यान करेंगे उसे उने इतिहास के कई अनकहे पहलू पता चलेंगे भारत सरकार के सिक्षामंत्राले ने भी आजादी के 75 साल पूरे होने पर युवा लेखकों को स्वतंत्रता सेनानियों पर किताब लिखने के लिए गटनवों पर किताब लिखने के लिए शोध पत्र लिखने के लिए आमंत्रित किया है चौरी-चौरा संग्राम के कितने ही ऐसे वीर सेनानी है जिनके जीवन को आप देश के सामने ला सकते हैं चौरी-चौरा शताब्दी के इन कारकमों को लोकल कला, संस्कृती और आत्म निर्वरता से जोडने का प्रयास किया गया है ये प्रयास भी हमारे स्वतंतरता सेनानियों के प्रती हमारी स्रद्धानली होगी मैं इस आयोजन के लिए मुखमंत्री योगी आतिते नाज जी को और यूपी की सरकार की भी सराना करता हूँ सातियों सामुहिक्ता के जिस शक्ति ने गुलामी की बेडियों को तोड़ा सा वही शक्ति भारत को दुनिया की बड़ी ताकत भी बनाएगी सामुहिक्ता की यही शक्ति आत्म निर्भर भारत भ्यान का मुल्भुत आधार है इस देश को 130 करोड देश वाच्छों के लिए भी आत्म निर्भर भना रहे हैं और पूरे वैश्विक परिवार की बनाई के लिए भी आप कल्पना की करिए इस कोरोना काल में जब भारत ने 150 से जादा देशों के नागरिकों की मदद के लिए जरूरी दवाईयां भेजी आज भारत ने दुनिया के अलग देशों से अपने 50 लाग से अधिक नागरिकों को स्वदेश लाने का काम किया जब भारत ने अनेकों देशों के हजारे और नागरिकों को सुरक्षित उनके देश भेजा जब आज भारत खुद करोना की वेक्षिन बना रहा है दुनिया के बड़े बड़े देशों से भी तेज गती से टिका करन कर रहा है जब भारत मानव जीवन की रक्षा को धान में रखते हुए दुनिया भर को वेक्सिन पहुचा रहा है दे रहा है तो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को जहां भी उनकी आत्मा होगी जरूर गर्व महसूस होता होगा साधियों इस अभियान को सभल बनाने के लिए अभूत्पूर्व प्रयासों की भी जरूरत है इन भगिरत प्रयासों की एक जलक हमें इस बार के बज़ेट में भी दिखाई देती हैं कोरोना कान में देश के सामने जो चुनवतियां आई उनके समाधान को ये बज़ेट नई तेजी देने वाला है साथियों बज़ेट के पहले कई दिखज ये कह रहे थे कि देश ने इतने बड़े संकर का सामना किया है इसलिए सरकार को टैक्स बढ़ाना ही पड़ेगा देश के आम नागरिक पर बोज लानना ही होगा नए नए कर लगाने ही पड़ेंगे लेकिन इस बज़ेट में देश वासियों पर कोई बोज नहीं बढ़ाया गया बलकि देश को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने जादा से जादा खर्च करने का फैसला लिया है इक खर्च देश में चावडी सरका बना सरके बनाने के लिए होगा इक खर्च आपके गाउं को शहरों से बाजार से मंडियों से जोडने के लिए होगा इस खर्च में फूल बनेंगे, रेल की पट्रियां बिछेंगी, नई रेल चलेगी, नई बसे भी चलाई जाएगी, सिक्षा, पढ़ाई, लिखाई की ववस्ता अच्छी हो, हमारी विवाओं को जादा अच्छे आउसर मिले, उसके लिए भी बजेट में अनेक फैसले लिए गए हैं। और साथियों, इन सब कामों के लिए काम करने वालों की भी तो जरूत पड़ेगी, जब सरकार निर्मान पर ज्यादा खर्च करेगी, तो देश के लाखों नवजमानों को रोजगार भी मिलेगा। आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे, साथियों, दसकों से हमारे देश में बजट का मतलब बस इतना ही हो गया था कि किसके नाम पर क्या गोशना कर दी गई। बजट को बोट बैंक के हिसाब किताब का वही खाता बना दिया गया था। आप सोचिए, आप भी अपने घर में आने वाले खर्चों का लेखा जोखा अपनी वर्तमान और भविश्की जिम्मेदारियों के हिसाब से करते हैं। लेकिन पहले की सरकारों ने बजट को ऐसी गोशनाओं का माध्यम बना दिया था जो पूरी ही नहीं कर पाते थे। अब देश ने वो सोच बदल दी है, एप्रोच बदल दी है। साथियों कोरोना काल में भारत ने जिस तरह से इस महामारी से लड़ाए लड़ी हैं। आज उसकी तारीप पूरी दुनिया में हो रही है। हमारे टीका करान अभ्यान से भी दुनिया के कई देश सीख रहे हैं। अब देश का प्रयास है कि हर गाउं कस्मे में भी इलाज की ऐसी विवस्ता हो कि हर छोटी मोटी बिमारी के लिए शहर के तरफ भागना न पड़े। इतना ही नहीं। शहरों में भी अस्पतालों में इलाज कराने में तकलीफ न हो। इसके लिए भी बड़े फैसले लिए गए हैं। अभी तक आपको अगर कोई बड़ा टेस्ट या चेक अप कराना होता है तो आपको अपने गाउं से निकल करके गोरगपुर जाना पड़ता है। या फिर कई बार आप लखनों या बनारव तक चले जाते हैं। आपको इन दिक्कतों से बचाने के लिए अब सभी जिलों में आदूनिक टेस्टिंग लैब बनाई जाएगी। जिले में ही चैक अप की व्यवस्ता होगी। और इसलिए देश ने बजेट में स्वास्त के क्षेत्र में भी पहले से काफी जादा खर्च की व्यवस्ता की है। साथियों हमारे देश की प्रगति का सबसे बड़ा अधार हमारा किसान भी रहा है। इसका परणाम देश ने कोरोना काल में देखा भी है। महामारी की चुनोतियों के बीच भी हमारा किसी क्षेत्र मजबूती से आगे बड़ा और किसानों ने रिकार्ड उत्पादन करके दिखाया। हमारा किसान अगर और ससक्त होगा तो क्रशी क्षेत्र में से में ये प्रगति और तेज होगी। इसके लिए इस विज़ेट में कई कदम उठाये गए हैं। मंडियों किसानों के फायदों का बाजार बने इसके लिए एक हजार और मंडियों को इनाम से जोड़ा जाएगा। यानि मंडि में जब किसान अपनी फसल बेचने जाएगा तो उसे और आसानी हो जाएगी। वो अपनी फसल कहीं पी बेच सकेगा। इसके साथ ही ग्रामिन छेत्र के लिए इंफास्ट्रक्चर फंड को बढ़ाकर चालिस हजार करोड रुपिय कर दिया गया है। इसका भी सीधा लाप किसान को होगा। ये सब फैसले हमारे किसान को आत्मनिर्फर बनाएंगे। कुरुची को लाप का व्यापार बनाएंगे। यहाँ यूपी में जो केंदर सरकार ने जो प्रधान मंत्री स्वामित्व योजना की शुरू किई है। वो भी देश के गावों के विकाव में अहम भूमिका निभाने वाली है। इस योजना के तहट गाव की जमीनों, गाव के घरों का कागज, गाव के लोगों को दिया जा रहा है। जब अपनी जमीन के सही कागज होंगे, अपने घर के सही कागज होंगे, तो उनका मुल्य तो बढ़ेगा ही, बैंकों से बहुत आसानी से कर्ज भी मिल जाएगा। गाव के लोगों के घर और जमीन पर कोई अपनी बूरी द्रश्टी भी नहीं डाल पाएगा। इसका बहुत बड़ा लाब देश के छोटे किसानों को, गाव के गरीब परिवारों को होगा। साथियों, आज ये प्रयास किस तरह देश की तस्विल बरदल रहे हैं? गोरकपूर खुद में इसका बहुत बड़ा उदान है। क्रांती कारियों की ये धर्ती, कितने ही बलीदानों का गवा, ये खेत्र, लेकिन पहले यहाँ क्या तस्विर होती थी? यहाँ कारखाने बंद हो रहे थे, सडके खस्ता हाल थी, अस्पताल खुद में बिमार हो गए थे, लेकिन अब गोरकपूर खात कारखाना फिर्शे शुरू हो रहा है, इसमें किसानों को भी लाब होगा और युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। आज गोरकपूर में एम्स बन रहा है, यहाँ का मेडिकल कॉलेज और अस्पताल हजारों बच्चों का जीवन बचा रहे हैं। पिछले कई दसकों से यहाँ इनसे फेलाइटीस जिसका उलेख अभी योगी जी ने किया, बच्चों का जीवन निगल रही थी। लेकिन योगी जी के नेत्रूत में गोरकपूर के लोगों ने जो काम किया, अब उसकी प्रसंसा दुनिया की बड़ी-बड़ी संस्थाय कर रही है। अब तो देवरिया, कुशी नगर, बस्ती, माराजगन और सिर्थार्थ नगर में भी नए मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं। साथियों, पहले पुरवान्चल की एक और बड़ी समस्या थी। आपको याद होगा, पहले अगर किसी को पचास किलो मिटर भी जाना होता था, तो भी तीन-चार घंटे पहले निकालना पड़ता था। लेकिन आज यहाँ फोर लेन और सिक्स लेन सडके बन रही है। इतना ही नहीं। गोरगपूर से आठ सहरों के लिए फ्लाइट की भी सुविजा बनाई गई है। कुछी नगर में बन रहा इंटरनेशनल एरपोर्ट यहाँ टूरिजम सेक्टर को भी आगे बढ़ाएगा। साथियों, यह विकास आत्मन निर्भरता के लिए यह बढ़लाव आज हर स्वातंतरतास सेनानी को देश की स्रधान्जली है। आज जब हम चौरी-चौरा शताब दिवर्स बना रहे हैं तो हमें इस बदलाव को सामुहिक भागीदारी से आगे बढ़ाने का संकल्प लेना है। हमें ये भी संकल्प लेना है कि देश की एकता हमारे लिए सबसे पहले है। देश का संमान हमारे लिए सबसे बड़ा है। इसी भावना के साथ हमें हर एक दैश्वासी को साथ लेकर आगे बढ़ना है। मुझी विश्वास हैं जो यात्रा हमने शुरू की हैं। उसे हम एक नए भारत के निर्मान के साथ पुरा करेंगे। मैं फिर एक बार शहीदों की इस सताबी के बेला पर पूरे सान भर एक बात न भुलें कि वे देश के लिए शहीद हुए थे। वे शहीद हुए उसके कारण आज हम स्वतंत्र हुए। वे देश के लिए मर सके अपने आपको मार सके अपने सपनों को आहूत कर सके। कम से कम हम मरने की नौबत तो नहीं है लेकिन देश के लिए जीने का संकल्प जरूर लें। उन्हें सवभागी मिला देश के लिए मरने का हमें सवभागी मिला देश के लिए जीने का। ये पूरा शताब्दी वर्ष चोरी-चोरा के सहीदों का स्मनर करते हुए ये हमारे लिए संकल्प का वर्ष बनना चाहिए। हमारे लिए सपनों को साकार करने का वर्ष बनना चाहिए। मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत नानिवाद करता हूँ।